देखो, मैं आज पिछले दस साल से भाजपा के साथ एक छोटा सा कार्यकर्ता बनकर काम किया मैंने। मेरे किसान भाई सबसे पहले हैं, मैं उनका दिल से सम्मान करता हूँ। देखो, मैंने अपना मन बना चुका है, मैं अब की बार हंड्रेड परसेंट चुनाव लड़ूँगा।
नमस्कार, आप देख रहे हैं India time 24 news, आपके साथ मैं हूं प्रवीण और आज मेरे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद है जो पिछले कई वर्षों से अपने तन मन धन से समाज सेवा में जुटे हुए हैं, राजनीति से भी इनका ताल्लुक रहा है। मैं बात कर रहा हूं समाज सेवक Meenu Sehrawat की, पालम विधानसभा में ही रहते हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार भाई।
मीनू जी, पहला Interview है India time 24 news पर। सबसे पहले मैं ये समझना चाहूँगा, जो समाज सेवा आप करते हैं और जिस तरह से राजनीति से भी आप जुड़े हुए थे, तो कहाँ से इसकी प्रेरणा मिली, इसकी शुरुआत कैसे हुई?
परवीन भाई, मैं शुरू से बचपन से मेरी आदत है, जब मैं बीस साल का था मुझे इस समाज सेवा में मैं लग गया था। मैंने पिछले दस साल से पालम के अंदर रात दिन गरीबों के बीच में रहकर काम किया है। मुझे एक जुनून है कि मैं अगर मैंने जन्म मिला है इंसान का तो मैं अपने लिए नहीं, मैं दूसरों के लिए जीऊँ। मुझे हमेशा ये प्रेरणा मेरे पिता ने, मेरे बुज़ुर्गों ने मेरे को ये प्रेरणा दी थी। उसे मेरा चौबीस घंटे मन रहता हूँ मैं, चाहे पशु पक्षी की बात हो, चाहे गाय माता की बात हो, चाहे जानवरों की बात हो, मैं हमेशा, चाहे मनुष्य की बात हो, मैं हमेशा सेवा में लगा रहता हूँ।
हाल ही में आपको देखा गया कि कोरोना काल में भी आप एक योद्धा की तरह डटे हुए रहे, चाहे वो मास्क बांटने की बात हो, चाहे वो खाना बांटने की बात हो। तो अभी जो एक साल में कोरोना का लॉकडाउन रहा, इसमें कैसा अनुभव रहा, क्या कुछ आपने किया जनता के लिए, गरीब लोगों के लिए?
मैंने कोरोना काल में घर घर जाकर, मेरे यहाँ सेक्टर सात की बस्ती है, सेवा बस्ती हुई या गांव की बात हुई, मैंने घर घर जाकर मास्क के वितरण किए, मैंने राशन किट लोगों की दी, हर हर महीने उनको कपड़े की जरूरत कपड़े दिए, खाने का तो खाने का राशन दिया। मैंने यहाँ पूरे अपने क्षेत्र के अंदर भी, पालम वार्ड की नहीं, मैंने महावीर किले में भी काम किया, सादनगर में भी राशन भिजवाया, मधु विहार में भिजवाया। मैंने जो भी मेरे पास आया, जो मेरे से बना, मैंने सबकी मदद की।
इतना बड़ा रसूख है आपका, हर कोई आपको जानता है, हर किसी की जुबान पर Meenu Sehrawat का नाम होता है। राजनीति से भी आप जुड़े हुए थे, बीजेपी के साथ आपको देखा गया, लेकिन पार्टी ने कभी भरोसा नहीं जताया टिकट के रूप में, तो इसकी क्या वजह रही?
देखो, मैं आज पिछले दस साल से भाजपा के साथ एक छोटा सा कार्यकर्ता बनकर काम किया मैंने, और अच्छे अच्छे मैंने ऐसा कोई राज्य नहीं छोड़ा जहाँ मैंने काम नहीं किया। चाहे उत्तराखंड की बात हो, चाहे delhi चुनाव की बात हो, चाहे लखनऊ राजनाथ जी के वहाँ की बात हो, चाहे मध्य प्रदेश की बात हो, चाहे गुजरात की जामनगर की बात हो, मैंने हर विधानसभा में और लोकसभा में मैंने पार्टी के लिए रात दिन काम किया। ऐसे ही मैंने अपने क्षेत्र में हो, चाहे नजफगढ़ की बात हो, चाहे पालम विधानसभा की, चाहे लोकसभा की बात हो, मैंने अपने तन और मन धन से रात दिन पार्टी की सेवा की है। और आगे भी मैं पार्टी का वफादार एक सिपाही हूँ। अभी मैं उस कार्य में लगा हुआ हूँ। थोड़ा मेरा मन है कि भाई अपनी पार्टी ने मुझे कोई जिम्मेदारी नहीं दे पाई, मैं थोड़ा अपने मन के अंदर थोड़ी महसूस कर रहा हूँ, इसलिए मैं कोई बात नहीं, फिर भी मैं एक सच्चा सिपाही हूँ भाजपा का, और आने वाले टाइम में भाजपा पर मुझे पूरा विश्वास है।
अब आगे की क्या कुछ रणनीति बना रहे हैं, क्योंकि एमसीडी चुनाव भी आने वाले हैं और पार्टी को समर्थन भी देना है प्रचारक के रूप में?
देखो, मैंने अपना मन बना चुका है, मैं अब की बार हंड्रेड परसेंट चुनाव लड़ूंगा।
पार्टी सबसे पहले मेरी पार्टी है। अगर पार्टी मुझे विश्वास करती तो बहुत अच्छा रहेगा, नहीं तो मैं अपना एक समाज के तरीके से निर्दलीय चुनाव की तैयारी पर हूँ।
तो आपको लगता है कि अभी जो है समाज सेवा आप कर रहे हैं, तो जब आप चुनाव लड़ेंगे उसके बाद अगर जीत मिलती है तो ज़्यादा अच्छा कर पाएंगे आप देश के लिए, जनता के लिए, समाज के लिए?
मेरी एक इच्छा है कि ये जनता की आवाज़ है, मेरी खुद की आवाज़ नहीं। पिछले मैं दस साल से जो गरीबों के बीच और समाज के अंदर लोगों से जुड़ा हुआ हूँ और काम कर रहा हूँ, उनकी एक इच्छा है, उनकी उनकी भावना है कि मैं चुनाव लड़ूँ, मैं चुनाव लड़के और उससे बेहतर कर सकूँ लोगों की सेवा। इसलिए मुझे राजनीति क्षेत्र में आना पड़ता। मुझे राजनीति क्षेत्र में आने का कोई ज़्यादा चाहत नहीं है, मैं खुद ही सक्षम हूँ इस चीज़ में समाज के जीने के लिए, पर मेरी मजबूरी है कि राजनीति में आने के बाद मैं वो लोगों की उस और भला कर सकूँ। तो लोगों की और समाज की आवाज़ है, इसलिए मुझे चुनाव लड़ना है।
जी, एक सवाल मैं राष्ट्रीय राजनीति से भी जुड़ा हुआ पूछूंगा। देश में पिछले इक्यावन दिनों से किसान आंदोलन चल रहा है, दिल्ली के बॉर्डर घिरे हुए हैं, लेकिन इक्यावन दिन हो चुके हो चुके हैं, आठ से ज़्यादा जो है वार्ता हो चुकी है सरकार की और किसानों के बीच, लेकिन सहमति नहीं बन पाई है। इसकी क्या वजह लगती है? क्योंकि मोदी सरकार पर लोग बात जो है उंगलियां खड़ी कर रहे हैं।
मैं एक दिल्ली प्रदेश किसान मोर्चा का महामंत्री हूँ। आज भी मेरे किसान भाई सबसे पहले हैं, मैं उनका दिल से सम्मान करता हूँ, वे अपने अधिकार के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं। बात रही हमारी भाजपा की, हमारे बड़ा नेतृत्व है, वो भी उन्होंने जो कानून बनाए हैं इसमें छोटा मोटा कोई बदलाव चाहते हैं, उसके लिए मीटिंग हो चुकी हैं और उस पर पूरा विचार है, पूरा इस पर हम किसानों के हमारी भाजपा साथ है और उसके लिए रास्ते निकाले जा रहे हैं। कुछ भ्रमित पार्टियां हैं, देश विरोधी पार्टियां हैं जो किसान को भड़काने का काम कर रही हैं, बाकी ऐसा नहीं है, अब जल्दी समाधान होने की संभावना है।
आज आज भी मीटिंग उनकी चल रही है, आप उम्मीद करते हैं कि आज कुछ ना कुछ समाधान होगा?
हाँ बिल्कुल, मेरे को उम्मीद है कि एक दो दिन में फैसला, हाँ भाजपा इसका फैसला लेगी और किसानों के भलाई के लिए काम करेगी।
आगे का क्या है आपका सिनेरियो समाज सेवा को लेकर? अभी कल आपने एक कंबल वितरण का कार्यक्रम किया था, आने वाले टाइम पे और भी शेड्यूल में है कुछ?
हाँ बिल्कुल, मैं तो मेरा तो हर दो महीने तीन महीने में एक कार्यक्रम होता है। कभी अमल कमलों की बात हो, चाहे राशन की बात हो, किसी गरीब कन्या की शादी की बात हो, मैं तो चाहे वाल्मीकि जयंती की बात हो, कोई भी अंबेडकर की जैसे इस कार्यक्रम चलते रहते हैं मेरे, तो मेरा तो हर दो तीन महीने बाद फिर अब होली मिलन के बाद एक बड़ा अच्छा कार्यक्रम रखूँगा मैं, चौपाल चुंदरी का कार्यक्रम मेरा रहेगा। अच्छा, मतलब हर दो महीने में एक मैं समाज के साथ बैठना उठना छोटे छोटे कार्यक्रम हमेशा करता रहता हूँ।
चलिए, बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद मेरे भाई।
तो ये थे हमारे साथ समाज सेवक Meenu Sehrawat, जो स्क्रीन पर भी हम आपको बार बार तस्वीरें दिखा रहे हैं कि किस तरह से समाज सेवा से जुड़े हुए हैं और साथ ही साथ इनका कहना है कि राजनीति में ये सक्रिय रहेंगे और हंड्रेड परसेंट चुनाव लड़ेंगे, चाहे वो बीजेपी पार्टी से लड़ें या फिर निर्दलीय लड़ें। कैमरा जर्नलिस्ट नीरज के साथ Praveen, India time twenty four news.
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।